Hello students, welcome to my channel Dreams Make Real. My name is Deepali and today I am going to solve your 9th class English worksheet, worksheet number 58 dated on 26th November 2020. आज की आपकी वर्कशीट बच्चों, आपका जो चैप्टर, आपकी जो बुक है बीहाइव, उसका एक चैप्टर है three man in a boat. तो उससे आपका एक एक्सट्रैक्ट लिया गया है और आपको वो एक्सट्रैक्ट अच्छे से पढ़ना है, समझना, और फिर हमें कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं जिसके आंसर हमें करने हैं। बच्चों आज की आपकी वर्कशीट कुछ लेंदी है, थोड़ी सी टफ है, लेकिन मैंने उसको काफ़ी इंटरेस्टिंग वे में बनाने की कोशिश की है। तो बच्चों आपको पूरी वीडियो ध्यान से देखनी है, तभी आपको आज की वीडियो समझ, आज की जो वर्कशीट है three man in a boat chapter समझ में आएगा। देखो बच्चों, The lesson Packing is an extract taken from Jerome K. Jerome novel Three Men in a Boat. जो ये हमारा Three Men in a Boat chapter है, इस ये किसने लिखा है, इसके राइटर है जीरोम के जीरोम का ये नॉवेल है, ह्यूमरस नॉवेल है ये एक। It describes the incident that takes place when the narrator and his two friends get engaged in packing three their things before going on for a boating trip. ये इसमें चैप्टर में हमें डिस्क्राइब किया गया है उन सभी इंसिडेंट का, बताया गया है कि जब नैरेटर अपने टू फ्रेंड्स के साथ पैकिंग करते हैं, बिजी रहते हैं पैकिंग करने में, क्योंकि वो एक बोटिंग ट्रिप पर जा रहे हैं। It is extremely humorous, और ये मैंने आपको पहले ही बताया है कि ये novel three man in a boat is a humorous novel by Jerome K Jerome. Jerome K Jerome इसके जो हैं ऑथर हैं, जिन्होंने ये humorous novel three man in a boat लिखा है। बच्चों देखो, इसमें काफ़ी लंबा एक्सट्रैक्ट दिया गया है, जिसको मैं आपको थोड़ा सा समराइज़ करके आज पढ़ाऊंगी, क्योंकि बहुत बड़ा चैप्टर है। अगर मैंने इसको वर्ड टू वर्ड पढ़ाया तो भी आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन मैं थोड़ा सा समराइज़ करके आपको बता रही हूँ जिससे आपको समझ में आ जाएगा। बच्चों इसमें जीरोम जो होते हैं, जीरोम के टू फ्रेंड्स होते हैं हैरिस और जॉर्ज। हैरिस और जॉर्ज जीरोम के टू फ्रेंड्स होते हैं और इनका एक पेट डॉग भी होता है मोंट मोरेंसी। मोंट मोरेंसी। तो जीरोम को जॉर्ज तो पसंद है, जॉर्ज तो उसका बेस्ट फ्रेंड है, लेकिन जॉर्ज जीरोम को हैरिस ज़्यादा पसंद नहीं है। जीरोम हैरिस की कंपेयर अपने एक अंकल से करते हैं और कहते हैं कि सारे काम को बेकार करने वाला हैरिस ही है। तो एक बार ये अपना ट्रिप ऑर्गेनाइज करते हैं और कहते हैं, क्योंकि जीरोम को हमेशा ये लगता है कि उसको है ना कि बहुत सारी बीमारियों ने घेरा हुआ है, तो जीरोम हमेशा इस डाउट में रहता है कि उसको बहुत सारी बीमारियां हैं। तो डॉक्टर उसको सजेस्ट करते हैं कि ऐसा इसलिए है क्योंकि आपने ज़्यादा काम कर लिया है, ओवरलोड वर्क के कारण आपको ऐसा महसूस होता है, इसलिए आपको किसी ट्रिप पर जाना चाहिए। तो पहले तो तीनों फ्रेंड्स मिलकर एक गाँव में जाने का, वहाँ पर ब्यूटीफुल नेचर को देखने का प्लान करते हैं, लेकिन फिर जॉर्ज को ये आइडिया पसंद नहीं आता और फिर वो क्या करते हैं, तीनों प्लान करते हैं कि वो एक बोटिंग ट्रिप पर जाएँगे। तो बोटिंग ट्रिप पर जाने के लिए तीनों प्लान कर लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं, पैकिंग कर लेते हैं। तो अगली सुबह उनकी साढ़े छः बजे की ट्रेन होती है, बट तीनों फ्रेंड्स जो हैं सोए हुए सोए रहते हैं। तब उनकी हाउस कीपर आती है, उनको जगाती है और देखते हैं कि it's too late, बहुत लेट हो चुकी होती है और उनकी ट्रेन मिस हो गई होती है। तब फिर नेक्स्ट डे फिर नेक्स्ट डे सैटरडे में जो जीरोम और जॉर्ज अपनी यात्रा पर निकल पड़ते हैं, लेकिन हैरिस को कुछ ज़रूरी काम होता है, इसलिए हैरिस उनको ज्वाइन नहीं कर पाता। तो रास्ते में उनको हैरिस मिलता है, हैरिस को ज्वाइन कर लेते हैं वो लोग और तीनों आपस में बहुत सारी बातें शेयर करते हैं, अपनी ड्रेसिंग सेंस के बारे में बताते हैं, अपने एक्सपीरियंस बताते हैं कि किस तरह से वे पार्टी में गए थे और बहुत सारे अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। तो बच्चों फाइनली फिर वो क्या करते हैं, अपनी डेस्टिनेशन पर जहाँ उनको पहुँचना होता है उससे पहले वो अपनी बोट को पर बोट पर स्टे करते हैं रात में, कैनवास का उस पर तंबू लगा लेते हैं और वहीं पर वो डिनर करके सो जाते हैं बोट के अंदर। अगली सुबह जब वो उठते हैं तो अपना ब्रेकफास्ट बनाते हैं, अंडे की भुर्जी वगैरह बनाते हैं, फिर लंच करते हैं और फिर वो फाइनली ऑक्सफोर्ड पहुँच जाते हैं और अपनी डेस्टिनेशन ऑक्सफोर्ड पहुँच जाते हैं। और फिर वहाँ से वो लोग क्या करते हैं, दो दिन का स्टे करते हैं और फिर वो लोग ट्रेन पकड़कर कहाँ पहुँच जाते हैं, ट्रेन पकड़कर वो लोग फाइनली अपनी डेस्टिनेशन पहुँच जाते हैं। तो बच्चों पैकिंग के बारे में बताया गया है कि पैकिंग उन्होंने बहुत तरीके से टमाटोज़ बटर वगैरह उन्होंने पैकिंग में रखे हुए थे, लेकिन वो सारा का सारा मैं क्या हो जाता है, टमाटो फूट जाते हैं, बटर मेल्ट हो जाता है। तो इसमें हमें काफ़ी चीज़ें बताई गई हैं कि जब हम पैकिंग पे जाते हैं तो हमें टमाटो बटर जैसी चीज़ें, इस तरह की चीज़ों को ज़्यादा नहीं लेके जाना चाहिए। तो इस तरह से बच्चों हमें बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए हैं समरी के बेस पर। इनका मोंटमोरेंसी जो पेट डॉग होता है वो भी इनके जो पैकिंग होती है उसको काफ़ी हद तक बिगाड़ देता है, वर्स बना देता है, क्योंकि वो अपने पैरों से क्या करता है, जैम को सारी जगह बिखेर देता है, टमाटो फोड़ देता है। तो इसलिए बच्चों ये स्टोरी काफ़ी ह्यूमरस है और इसमें अपना टूथब्रश भी ले जाना भूल जाता है जॉर्ज। फिर वो बाद में पैकिंग और अनपैकिंग करते हैं, बार बार बैग को खोलते हैं और फिर बंद करते हैं, दोबारा से पैकिंग करते हैं। तो फाइनली उनको टूथब्रश भी मिल जाता है, उनके बूट के अंदर पड़ा मिल जाता है दोबारा से।
तो बच्चों, तो इस तरह से हमने आपको समझ में आ गई होगी काफ़ी हद तक समरी कि किस तरह से इस चैप्टर में तीनों दोस्त जो हैं आपस में ह्यूमरस इंसिडेंट पर बातें करते रहते हैं, अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। पैकिंग के बारे में बताया गया है कि जब हम कहीं पर जाते हैं तो हमें कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें ले जानी चाहिए और क्या क्या चीज़ें हमें अवॉइड करनी चाहिए। तो बच्चों, इसके बेस पर जो क्वेश्चन आंसर हैं वो हम देख लेते हैं। देखो बच्चों, Why did the narrator volunteer to do the packing? इसका आंसर हम लोग देखेंगे यहाँ पर। The narrator felt that he knew more about packing than any other person living. Narrator सोचता है कि उसको पैकिंग के बारे में ज़्यादा ही नॉलेज है उसके दो फ्रेंड्स से। Moreover he would get an opportunity to boss the job and George and Harris will do the job under his direction. और वो सोचता है कि जॉर्ज एंड हैरिस है ना जॉब करेंगे उसकी डायरेक्शन के नीचे, मतलब वो इंस्ट्रक्शन देगा और वो दोनों उसको फॉलो करेंगे जो उसके फ्रेंड थे। What did George and Harris offered to pack and why? इसका आंसर देखते हैं बच्चों। George and Harris offered to pack the hamper. Hamper का मतलब होता है डलिया टोकरी। Because it was getting late and they thought that Jerome had taken too much of time. क्योंकि उन्होंने सोचा कि अगर जीरोम को पैकिंग करने दिया जाएगा तो वो बहुत ज़्यादा समय ले लेगा। They also wanted to show their skills to Jerome. तो वो अपनी स्किल भी दिखाना चाहते थे उनको, जीरोम को। बच्चों, थर्ड क्वेश्चन की तरफ हम लोग मूव करते हैं। देखो, How did Montmorency worsen things for them? Montmorency उनकी चीज़ों को बेकार कैसे कर देता है? Montmorency was a pet dog था ऑफ the narrator का एंड his two friends, कभी वो पालतू कुत्ता था। He contributed to the packing by forcibly sitting down on the things. वो क्या करता है, उनकी चीज़ों के ऊपर बैठ जाता है। He puts his leg, अपना पैर जैम के ऊपर रखता है। Fumbles with the tea spoon, fumble का मतलब होता है गड़बड़ कर देता है, चम्मच से सारा कुछ, टी स्पून से सारा कुछ बिखेर देता है। And chased the lemons like rats, और चूहों की तरह उनका पीछा करता है लेमन्स का। आंसर फोर हम देख लेते हैं। What happened when Jerome realise that he had not pack the toothbrush? क्या हुआ जब जीरोम को लगा कि उसने टूथब्रश पैक नहीं किया? जैसे मैंने आपको बताया था, Jerome was packing and unpacking his bag again and again. Jerome ने बार बार अपना पैकिंग किया और फिर अनपैकिंग किया अपना बैग। तो Jerome finally found the toothbrush inside a boot. Boot के अंदर उसको फाइनली अपना टूथब्रश मिल जाता है that he had packed in the bag, जो कि उसने बैग के अंदर पैक किए हुए थे अपने बूट। तो बच्चों, फर्स्ट टास्क में हमें चार क्वेश्चन दिए गए हैं, चारों के आंसर मैंने आपको बता दिए हैं। सेकंड टास्क की तरफ मूव करते हैं। When George and Harris started packing the hamper what all went wrong? George और हैरिस जब अपनी पैकिंग करना स्टार्ट करते हैं तो उनके साथ क्या गलत होता है? देखो, Harris and George watched Jerome pack with great amusement and wishing to pack food when Jerome finally finishes packing. They are no better as it as it as they constantly constantly forget things. Forget बच्चों ये एक ही वर्ड है, forget things. And Harris steps in the batter and Harris steps in the butter. Sorry यहाँ पर आपका बटर आएगा B U double T in the, क्योंकि हैरिस का पैर जो है बटर पर फिसल जाता है। तो बच्चों आंसर वन आपका ये हुआ। आंसर सेकंड की तरफ चलते हैं, उससे पहले हम क्वेश्चन पढ़ेंगे। Of the three Jerome, George and Harris, what do you think is the best और the worst packer and why? George और हैरिस और जीरोम तीन पैकर थे ये लोग, तीनों ने पैकिंग की थी, तो आपकी राय में कौन अच्छा और कौन सबसे बुरा पैकर था बताइए। आपको मैंने बताया है कि जीरोम भी अपना टूथब्रश पैक करना भूल गया था, मतलब सभी ने कुछ ना कुछ मिस्टेक की हैं। Jerome is the best packer, लेकिन फिर भी जीरोम जो था बेस्ट पैकर था क्योंकि वो बहुत कम समय लगाता था। He knew how to arrange thing in order, वो ये भी जानता था कि किस तरह से चीज़ों को अरेंज करना है। Both Harris and George messed everything, और हैरिस और जॉर्ज हर चीज़ों को मिला देते थे। Harris packed the strawberry jam on the top of a tomato and squeezed it. Harris ने क्या किया, स्ट्रॉबेरी जैम को सबसे on the top of a tomato के ऊपर पैक कर दिया और उसको स्क्वैश कर दिया, मैशअप कर दिया। George stepped on the butter, और जॉर्ज जो है बटर पर फिसल जाता है। They were getting constantly irritated by Montmorency till the time Jerome packed, although he took his time and the job, then even kept things behind them and then kept searching for it. They made everything such a mess. तो वो हर चीज़ को एकदम मैशी बना देते थे, कंफ्यूज ही बना देते थे। तो सबसे अच्छा पैकर कौन रहेगा बच्चों इसमें, सबसे अच्छा पैकर कौन रहेगा, जीरोम रहेगा। तो आगे हम देख लेते हैं question number three. This story has a lot of humorous incident. जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि ये story three men in a boat जो नॉवेल है जीरोम का, वो एक हमारा ह्यूमरस नॉवेल है। तो इसमें ही बहुत सारी ह्यूमरस घटनाएँ हुई हैं, तो किसी दो का बताना है आपको। देखो बच्चों, दो का हमें डिटेल बताना है। The first humorous incident was when they get a jar of water from an old gentleman who shows the river water. Another incident मैंने बताया है कि किस तरह से वो इरिटेट हो जाते हैं people in the steam launch में। और next funny scene was their shopping scene, जब वो शॉपिंग करते हैं तो उन वहाँ पर सीन जो बहुत फनी होता है। टास्क टास्क थ्री है बच्चों जो आपको खुद से करना है, लेकिन फिर भी मैंने आपकी हेल्प के लिए थोड़े पॉइंट लिख दिए हैं। देखिए, you have seen Jerome, George and Harris pack in very chaotic chaotic way. आपने देखा होगा कि जीरोम, जॉर्ज और हैरिस ने बहुत ही चायोटिक वे का मतलब होता है अस्त व्यस्त तरीके से पैकिंग की है। Can you give some tips to them to be more organised? क्या आप कुछ टिप्स दे सकते हैं कि अगर आप किसी ट्रिप पर जा रहे हैं तो आप किसी चीज़ को कैसे पैक करोगे? बच्चों, इसमें आपको अपनी राय बतानी है कि अगर आप कहीं अपने मम्मी पापा के साथ घूमने जा रहे हैं, कोई ट्रिप पर जा रहे हैं, तो आप अपनी अरे पैकिंग को किस तरह से अरेंज करते हैं। देखो, मैंने चैप्टर के बेस पर ही कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, मैं आपको समझा देती हूँ। First, keep all the heavy items in the bags, specially the ones you don't need right away. सबसे पहले जो हैवी आइटम्स हैं बैग में और जिनकी आपको ज़रूरत नहीं है तो प्लीज़ उनको अवॉइड करना चाहिए। Then keep the delicate and light items, और फिर जो बहुत ही हल्के और सॉफ्ट आइटम्स होते हैं उनको रैप करना चाहिए न्यूज़पेपर और कपड़े से। Now pack, sorry यहाँ पर हमारा पैक आएगा, P S C K pack the food items, P A C K pack the food items in boxes. अब जो हमें खाने पीने का सामान ले जाना होता है वो हमें पैक करना चाहिए बॉक्स में। And keep them carefully over the other items in the bag, और उन्हें केयरफुली रखना चाहिए उन आइटम के ऊपर जो कि हमारे बैग में और आइटम है उनके ऊपर हमें खाने पीने का सामान रखना चाहिए। Next, put all your toiletries in the separate pouch. और उसके बाद हम जो टॉयलेट में ले जाने वाला सारा सामान होता है, चाहे वो साबुन है या हमारा शैम्पू है, ऑयल है, एनीथिंग, कोई भी चीज़ है टॉयलेट में यूज़ करने वाला, तो उसको सेपरेट अलग से पाउच में रखना चाहिए। And keep it inside the pocket of your bag. और आपके बैग में जो साइड में पॉकेट होती है हमें उसको इन सारे आइटम को वहाँ पर रखना चाहिए। तो बच्चों, इस तरह से अगर आप पैकिंग करते हैं तो आपकी पैकिंग कभी भी ख़राब नहीं होंगी, आप कभी भी कोई भी ज़रूरी सामान ले जाना नहीं भूलोगे। आपको साथ ही कुछ मेडिसिन्स भी रखनी चाहिए, टावल वगैरह एक्सेट्रा, ये सब चीज़ें आप पॉइंट में यहाँ पर लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो अगर आपको आज की वीडियो समझ में आ रही है, मेरे दिए हुए आंसर आपको अच्छे लग रहे हैं बच्चों, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले तो आप मेरी वीडियो को लाइक करोगे, कमेंट करोगे, और अगर आपको अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही सिक्स सेवन एट नाइन्थ और टेंथ की अच्छी अच्छी इंग्लिश वीडियो बनाती हूँ। और please share your friends. Thank you.